विदिशा जिले के पठारी समीप ग्राम बडोह स्थित प्रसिद्ध बालाजी धाम प्रांगण में बाईस जनवरी से एक फरवरी तक चलने वाली ग्यारह दिवसीय इक्यावन कुंडात्मक श्री राम महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है।
इसमें श्रीमद् भागवत कथा के आठवें दिवस कथा व्यास सर्वेश्वर पीठ गोवर्धन के महंत सुदर्शन दास जी ने भागवत कथा में बताया कि प्रभु से बढ़कर कोई सुख और संपदा नहीं है, इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को जब भी समय मिले तो उसे भजन जरूर करना चाहिए, जिससे उसको सुखों और संपदा में दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी होगी। कथा व्यास सुदर्शन दास महाराज ने कहा कि सब पर ठाकुर जी की कृपा है, जिसकी वजह से आप आज कथा का आनंद ले रहे हैं, श्रीमद् भागवत कथा का रसपान कर रहे हो, क्योंकि जिन्हें गोविंद अपनी कृपा प्रदान करते हैं उसे उतना ही मिलता है। कथा में यह भी बताया कि अगर आप भागवत कथा सुनकर कुछ पाना चाहते हैं तो कथा में प्यासे बनकर आए, तब ये भागवत कथा आपको कुछ नहीं बल्कि बहुत कुछ देगी। विदिशा से आशीष सहले की रिपोर्ट।
झूले पलना में गोपाल बधाई दे तेरी मैया, झूले पलना में गोपाल बधाई दे तेरी मैया, ओ तेरी गोद में आयो लाल बधाई दे तेरी मैया, तेरी गोद में आयो लाल बधाई दे तेरी मैया।
वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। हरि ओम। महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्।
सेवन्तिकामिकुलचम्पकपाष्टलाब्जै
पुण्यागजानिकरवीररसालपुष्पै बिल्वप्रभाय तुलसीदलमञ्जरी तीर्थं पूजयामि जगदीश्वर मे प्रसीद। नानासुगन्धपुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पाञ्जलिर्मया दत्त्वा गृहाण परमेश्वर।
श्री प्राण पुरुषोत्तमाय नमः। मंत्र पुष्पांजलि समर्पयामि। बोले भागवत भगवान की राधा सर्वेश्वर भगवान की निम्बार्क भगवान की व्यास जी महाराज की सुखदेव जी महाराज की बालाजी सरकार की बड़ोह धाम की वृंदावन बिहारी लाल की गोवर्धन।
जय, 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 जय।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।